गाजिपूर में कोरोना का कहर थमने का नाम ही नहीं ले रहा रोजाना जिले में पॉजिटिव मरीज पाए जा रहे हैं इसी क्रम में गाजिपूर जिले में सोमवार को भी 45 संक्रमित मरीज पाए गए हैं मालूम हो कि अभी तक गाजिपूर जिले में कुल 95,973 लोगों का सैंपल कलेक्ट किया गया है जिसमें से 92,888 सैंपलों के रिजल्ट भी आ चुके हैं इन रिजल्ट्स में 89,501 लोग नेगटिव पाए गए हैं हाला कि 3387 लोगों की जाच रिपोर्ट पॉस्टिव भी आई हैं आईए अब आपको बताते हैं कि इस वक्त जिले में कुल कितने अक्टिव मरीज हैं और कितने मरीज ठीक हो चुके हैं मौजुदा समय में जिले में कुल अक्टिव मरीजों की संक्या 355 हो गई है जिनमें से 228 मरीज होम आईसोलेशन में हैं अभी तक 1421 मरीजों को डिश्चार्ज किया जा चुका है और 1575 मरीज होम आईसोलेशन में ठीक हो गए हैं। बुरी खबर यह है कि आज कोरोना वायरस के करण दो लोगों की मृत्यू हो गई। जिसके बाद अब तक कोरोना संक्रवर से मृत्यू का आकड़ा 36 पहुँच गया है जो की एक बेहद चिंतनी विशय है। ऐसे में हम आपसे अपील करते हैं कि इस कोरोना काल में आप अपना ख्याल लखें और सरकात द्वारा जारी सभी गाइडलाइन्स का जरूर पालन करें। बाहर निकलने पर मास्क का उप्योग करें और सोशल डिस्टंसिंग का पालन अवश्य करें। और गाजेपुर कैसी और भी खबरों के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को जरूर दबाएं।